Hello everyone, welcome to the Genique. So SSC JE से रिलेटेड आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट हो चुकी होगी। बहुत लोगों ने पेड लिया होगा, बहुत लोगों ने सेल्फ स्टडी किया होगा, बट ठीक है, सबके लिए मैं एक चीज लेके आया हूं कि पावर सिस्टम जब शुरू करोगे तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, 9 से 10 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आपको ध्यान रखना है और इनको बिल्कुल भी मिस करके नहीं जाना, क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। एंड, uh, एक एक करके मैं उनको एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो फटाफट एक बार, uh, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सो that बाकी बच्चों में भी ये वीडियो पहुंच सके और हम यहाँ पे इसको बहुत ही अच्छे तरीके से उनका डिस्कशन करें। मान लीजिए कुछ डाउट आता है तो टेलीग्राम की लिंक आपको प्रोवाइड की गई है, उसमें जुड़ सकते हैं और हमसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों चालू करते हैं पहले पॉइंट के साथ। जब ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते हैं ना, तो उसमें ना क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसमिशन लाइंस आता है। जैसे शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन आ गया, medium transmission, long transmission line, तो इनके अंदर जो, किस तरीके से डिवाइडेड है, फॉर एन एग्जांपल डिस्टेंस के हिसाब से कैसे हैं, वोल्टेज के हिसाब से कैसे हैं, तो वो सब पता होना चाहिए। और डिफरेंट इफेक्ट्स हो गया, जैसे स्किन इफेक्ट हो गया, ठीक है, और आपका हो गया प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट, कोरोना इफेक्ट, ये सब इफेक्ट के बारे में भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। और बेसिक जो कंडीशन फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करेगा कि नहीं करेगा, ये सब आइडिया होना चाहिए। बाकी पैरामीटर से ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, पैरामीटर से बड़े बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि है ना ये बढ़ा तो जीएमडी बढ़ा तो क्या होगा, जीएमआर बढ़ा तो क्या होगा, बहुत बेसिक क्वेश्चन होते हैं, ज्यादा in depth numerical point of view से ज्यादा नहीं पूछे जाते हैं। सेकंड जो इंपॉर्टेंट चलते हैं भैया वो है आपका इंसुलेटर्स, है ना, जो जिसमें आपके आते हैं pin type insulator, suspension type insulator और शैकल टाइप इंसुलेटर। तो ये सब जितने डिफरेंट टाइप के इंसुलेटर्स होते हैं ना, उनकी रेटिंग आपको पता होनी चाहिए। साथ ही साथ ये कहां पे यूज होते हैं, जैसे शैकल टाइप इंसुलेटर की बात करें या स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर की बात करें तो वो आपके डेड एंड्स में यूज होता है, रिवर क्रॉसिंग में यूज होता है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए बेसिक तरीके से। और उनकी जो स्ट्रेंथ होती है, जैसे बोलते हैं ना डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए किलो वोल्ट पर एमएम में, वो आपको पता होनी चाहिए। रेटिंग के बेस पे आजकल क्वेश्चन पूछने लगा है, तो डायरेक्ट जो प्रैक्टिकल वैल्यूज है वो आपको रटी होनी चाहिए, दैट्स it, okay. थर्ड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है केबल से रिलेटेड। अंडरग्राउंड केबल में डिफरेंट कंपोनेंट होते हैं, सिम्बास करके हम लोग सब याद करके रखते हैं, उन कंपोनेंट के मटेरियल्स भी आपको अच्छे से पता होने चाहिए। सेकंड चीज की उसमें कई क्वेश्चन है ना ग्रेडिंग पे, है ना, ज्यादा इनडेप्थ ग्रेडिंग पे नहीं पूछा गया, बस बेसिक टाइप की ग्रेडिंग पे क्वेश्चन पूछा गया है। साथ ही साथ ये आपके जो इंसुलेशन के लिए हम लोग मटेरियल्स यूज करते हैं, है ना, वो किस टाइप के होंगे, तो यदि आपने नहीं देखा है तो मैंने एक सेशन टॉपिक बाय टेस्ट में लेके रखा है, तो वो आपको डेफिनेटली है ना वहां पे फायदा कर देगा, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो उसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं, तो वो एक बार पढ़ लेंगे तो आपको डेफिनेटली फायदा। फोर्थ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो आपका जनरेशन से रिलेटेड है। हाइड्रो पावर प्लांट हो गया, न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया, थर्मल पावर प्लांट हो गया, इन सब के जो बेसिक कंपोनेंट होते हैं किस तरीके से प्रोसेस करते हैं वो आपको रट्टा हुआ होना चाहिए। कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है, कभी कभी अंदाजा भी नहीं लग पाता कि यार किस पार्ट के बारे में बात कर रहा है। और साथ ही साथ जो उनके कंपोनेंट्स बने होते हैं, जैसे मान लीजिए न्यूक्लियर पावर प्लांट है, तो न्यूक्लियर पावर प्लांट में जैसे डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं कि भाई आपका मॉडरेटर हो गया, ठीक है, आपका कूलेंट हो गया, तो ये सब के बारे में किस मटेरियल के बने होते हैं वो सब आपको पता होने चाहिए अच्छे से, और उनकी डिफरेंट फंक्शनैलिटी क्या होती है वो भी अच्छे से रटा हुआ होना चाहिए, मतलब रटा हुआ होना चाहिए, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं, क्योंकि आपके पास समय नहीं रहता है एग्जामिनेशन में जब आप बैठते हो ना, तो ये सब चीजें इन, इन सब चीजों से आप टाइम को क्या कर सकते हो, रिड्यूस कर सकते हो, ठीक है। और वहां से बचा हुआ जो टाइम है, ठीक है, वो आप कई एक अच्छे क्वेश्चंस में यूज कर सकते हो जहां पे सच्ची में दिमाग लग रहा है। फिफ्थ इंपॉर्टेंट जो है वो जनरेशन में जब हम इकोनॉमिकल फैक्टर्स जो डिफरेंट बात करते हैं, लोड फैक्टर, डिमांड फैक्टर, ठीक है, यूटिलाइजेशन फैक्टर, तो ये जो डिफरेंट फैक्टर्स जो हैं उन सब के बारे में अच्छे से आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन वहीं से पूछे जाते हैं और डायरेक्ट सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। प्लांट रिजर्व कैपेसिटी पे हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको अच्छे से वो फॉर्मूले की अंडरस्टैंडिंग और साथ ही साथ न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस होनी चाहिए कि जल्दी से फटाफट करके नेक्स्ट क्वेश्चन पे शिफ्ट हो जाए। तो सिक्स्थ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो है आपका कि भाई पर यूनिट और फॉल्ट एनालिसिस से। तो पर यूनिट के बड़े बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भैया कैसा होता है पर यूनिट, है ना, एक्चुअल डिवाइडेड बाय बेस के इसी पे क्वेश्चन होते हैं। और साथ में कई बार कंडीशन दे देता है कि भाई पहले वाले केस में यदि मान लीजिए कि वोल्टेज और एमवीए की वैल्यू ये थी, तो नए वाले केस में वोल्टेज और एमवीए की ये वैल्यू है, तो अब नया पर यूनिट कितना होगा, तो ये पर यूनिट से रिलेटेड हो गया। फॉल्ट में हम मेनली अनसिमेट्रिकल फॉल्ट के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि भैया एलजी हो गया, एलएल हो गया, डबल एलजी फॉल्ट हो गया। तो इन तीनों फॉल्ट से रिलेटेड उनकी जो बेसिक कंडीशंस होती हैं वो, साथ ही साथ जो रिजल्ट्स निकलते हैं, आपने रिजल्ट्स देखे होंगे कई बार sequence current, sum of sequence current zero होता है, sum of sequence voltage zero होता है। ये सब जो बेसिक कंडीशंस है ना वो आप एक शॉर्ट फॉर्म में कहीं पे लिख लीजिएगा, वो आपको डेफिनेटली गारंटी दे रहा हूं कि आपको फायदा करेगा। और आप पेपर उठा के देखेंगे ना, वहां से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको है ना माइंड में मैशअप नहीं होना चाहिए कि इधर उधर है ना आपका दिमाग भटक रहा है, एक बार में बस हिट होना चाहिए, तब आप टाइम वहां से क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। सेवेंथ यदि इंपॉर्टेंट पॉइंट चलो तो ऐसा एचआरसी फ्यूजेस जो है, बाकी डिफरेंट फ्यूजेस नहीं, एचआरसी फ्यूजेस उसने बोल के रखा है, आइसोलेटर्स हो गया, डिफरेंट टाइप के ऐसे अरेस्टर हो गया और सर्किट ब्रेकर हो गया, उन सब के बारे में आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, इन डेप्थ आपको पता होना चाहिए। स्विच गियर प्रोटेक्शन में ये जो पोर्शन होता है वो बहुत बार और हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसमें कोई भी कोताही नहीं बरत सकते, ठीक है। एचआरसी से रिलेटेड उसके मटेरियल का पूछा जाता है, उसमें जो फिलिंग पाउडर होता है वो पूछा जाता है, आइसोलेटर की बेसिक फंक्शन कि सर्किट ब्रेकर में कहां पे लगता है, फिर बाद में अरेस्टर के जो क्लासिफिकेशन है वो बड़े इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके यदि हम बात करते हैं सर्किट ब्रेकर में, तो सर्किट ब्रेकर में मेनली ऑयल टाइप इंसुलेटर और सॉरी ऑयल टाइप आपका circuit breaker, air type circuit breaker और इनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक, कई बार एस एफ सिक्स से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप लोग रेडी रहिए। एस एफ सिक्स भले ही नहीं दिया पर एस एफ सिक्स से इंटर रिलेट करके क्वेश्चन देता है, तो आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए। बाकी जैसे आर को बुझाने के लिए, आर को इनिशिएट करने के लिए कौन कौन सी मेथड्स की जरूरत होती है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इन सब के बारे में थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया रहेगा तो आपका प्री में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। एट्थ इंपॉर्टेंट यदि मैं पॉइंट बात करूं तो जैसे आपके रिलेज होते हैं ना, रिलेज में भी ऐसे नहीं सब रिले पढ़ने, रिलेज की बेसिक है ना अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए, है ना, वो कहां पे ऑपरेट करता है। जैसे सर्किट ब्रेकर में हम बात करते हैं तो सर्किट ब्रेकर की ड्यूटी साइकिल बड़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे यहाँ पे जब रिलेज की बात करते हैं, रिलेज के जो क्लासिफिकेशन में टाइम ग्रेडिंग आता है, है ना, इनवर्स डेफिनेट मिनिमम टाइम, ये जो डिफरेंट टाइप के जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक होती है टाइम से रिलेटेड, वो आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। सेकंड ये होना चाहिए कि डिस्टेंस रिले, डिफरेंशियल रिले और जो आपके फीडर से रिलेटेड ट्रांसले रिले, ये सब बड़े इंपॉर्टेंट है और एक्स्ट्रा पढ़ने से कोई सेंस नहीं निकलेगा। ये सब पे अच्छी कमांड होनी चाहिए, कौन सा कहाँ पे यूज होता है, लॉन्ग ट्रांसमिशन के लिए, मीडियम के लिए, शॉर्ट के लिए, डिस्टेंस रिले में कौन सा कंपोनेंट यूज होता है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, वो हमें वोल्टेज रेजिस्टेंट बोलते हैं या करंट रेजिस्टेंट बोलते हैं, ये सब आपको कंडीशन अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है। और मेनली यदि आप इनको एक बार अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे आर के राजपूत या उसके जेबी गुप्ता के, तो आपको बहुत क्लियरिटी हो जाएगी कि क्वेश्चन बड़े सिंपल आते हैं, है कि नहीं। SSC JE के पेपर भी उठा के देखिएगा, आपको 100% एक क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। सो मूव करते हैं नेक्स्ट पे। नाइन्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट बात करूं तो टैरिफ्स। टैरिफ से रिलेटेड भाई बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं और टैरिफ का एक क्वेश्चन तो हमेशा आप कह ही सकते हो कि एक फिक्स रहता है और बड़े सिंपल है, बड़ी सिंपल अंडरस्टैंडिंग है। आपके घरों में जो बिजली का बिल आता है उसी से रिलेटेड ही है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको अंडरस्टैंडिंग यदि बेसिक टाइप की रहती है तो आप बहुत अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए कि भाई ये रेट में कैसे लगेगा, ये वाला रेट लिया तो ये कैसे लगेगा, यहाँ पे ना ब्लॉक रेट टेरिफ है तो ये इसमें किस तरीके का फिक्स रेट टेरिफ है तो कैसा लगेगा। आपकी बस है ना उनके क्लासिफिकेशन के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। बाकी टेरिफ की डेफिनेशन कई बार है ना बेसिक डेफिनेशंस भी पूछ लेता है तो वो भी आपको पता होना चाहिए। और टेंथ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम बात कर लेते हैं, सबस्टेशन से रिलेटेड इक्विपमेंट से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार है ना पोल माउंटेड सबस्टेशन पे भी कई क्वेश्चन पूछे गए, तो वो भी आपके दिमाग में प्रिपेयर्ड रहने चाहिए, आपके नोट्स में अच्छे से लिखे हुए होने चाहिए, उनके कंपैरिजंस अच्छे से लिखे होने चाहिए और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी एग्जामिनेशन में, इतनी मेरी गारंटी। ये 10 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यदि आप अच्छे से कर लेते हो तो आपको पावर सिस्टम में बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी ऐसे ऐसे करके मैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स के बारे में भी आपको आइडिया देते रहूंगा और आने वाले समय में आप जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें अच्छे से लगे रहिए, सिलेक्शन होगा 100% होगा, बट स्ट्रैटेजी अच्छे रखना, कम समय में मेहनत को स्मार्टली आपको वर्क कराना है और आपको डेफिनेटली फायदा होगा। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें और भी लेके आने वाला हूं और डेफिनेटली फायदा करेगा। Thank you so much.